हेलो साथियों, नमस्कार। मैं भीम मौर्य, आपके मेरे चैनल Sangharsh classes sansarpur पर आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन और वंदन करता हूं। इसी क्रम में साथियों, आज हम आपसे चर्चा करेंगे भारतीय संविधान की, जैसा कि आप स्क्रीन शॉट में देख सकते हैं। तो साथियों, भारतीय संविधान यह ऐसा टॉपिक है जो सभी परीक्षा में, जैसे UP triple C PET, Uttar Pradesh police, SI, लेखपाल और एसएससी, ऑल एग्जाम में, कॉलेज में हमेशा ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं और आगे बहुत बार पूछे जाएंगे। तो यदि आप हमारे साथ लग करके पूरा video देख लेंगे तो आपकी सफलता निश्चित है, ऐसी आशा, उम्मीद और विश्वास साथ चलिए हम पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। तो साथियों, पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान देख सकते हैं, ये लिखा भी गया है। भा-, पहला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? तो अनुच्छेद कितने हैं? चार चौवालीस। दूसरा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह लिखा है कि भारत एक भारत राज, भारत राज्यों का एक संघ होगा? अनुच्छेद एक में, यानी पहले अनुच्छेद में है। नंबर तीन देखिए, किस अनुच्छेद में नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? देख सकते हैं अनुच्छेद बारह से पैंतीस, बारह से पैंतीस में यानी मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? तो नागरिकता संबंधी प्रावधान साथियों किसमें है? अनुच्छेद पाँच से ग्यारह, पाँच से ग्यारह। अब क्या होगा, अब देखिए थोड़ा अब आगे देखो, यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए इसका स्क्रीनशॉट लीजिए सभी लोग। चलिए अब जो है अगला क्वेश्चन है, नौकरियों, नौकरियों तथा शैक्षिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्गों के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को कौन सा अनुच्छेद अधिकार प्रदान है? तो साथियों इसका मतलब होगा कि अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद सोलह ये प्रदान है, अनुच्छेद सोलह ये है नौकरी में अधिकार। अब क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? यानी छत्तीस से लेकर इक्यावन, देख सकते हैं छत्तीस से इक्यावन तक। उसका भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कल्याणकारी राज्य की अवधारणा वर्णित है? तो अनुच्छेद उनतालीस में। अब साथियों इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए अब यहाँ से अब अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? यानी इसका आंसर होगा साथियों अनुच्छेद इकसठ। अब क्या है अगला प्रश्न, किस अनुच्छेद में मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होंगे? यानी आंसर पचहत्तर, यानी सेवेंटी फाइव, पचहत्तर। अब महान्यायवादी की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? तो अनुच्छेद छिहत्तर, देख सकते हैं लिखा है अनुच्छेद छिहत्तर। अब संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोक राष्ट्रपति लोकसभा भंग कर सकता है? राष्ट्रपति जैसे भंग तब करेगा जैसे अनुशासन में कोई लोकसभा सदस्य नहीं रहेंगे या गलत काम करेंगे तो लोकसभा भंग कर भंग कर दी जाएगी, या देश में संविधान का पालन नहीं होगा तब जो है लोकसभा भंग करके फिर से उसके बाद चुनाव करके फिर आगे देश चलाया जाता है। तो फिर क्या है अनुच्छेद 85 यानी पचासी। इसके बाद साथियों यहाँ तक स्क्रीनशॉट लीजिए। अब चलिए अब इसका करते हैं, किस अनुच्छेद में किस अनुच्छेद में किस अनुच्छेद में संसद के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है? तो अनुच्छेद 108, अनुच्छेद 108 में प्रावधान है। संविधान, फिर अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो अनुच्छेद 110, 110 का नाम ले अनुच्छेद तो धन विधेयक सबसे महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है? तो अनुच्छेद एक दो तीन यानी एक सौ तेईस, एक सौ तेईस के अंतर्गत जो है अध्यादेश जारी कर सकता है। अब नेक्स्ट प्रश्न, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो एक सौ चौबीस, एक सौ चौबीस अनुच्छेद एक सौ चौबीस के द्वारा महाभियोग चलाया जा सकता है। इसके बाद चलिए अब अगला देखिए, अब राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श माँगता है? तो अनुच्छेद कितने? दो सौ तैंतीस। अब किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र के पास अवशिष्ट शक्तियाँ हैं, यानी दो सौ अड़तालीस के अंतर्गत। अब क्या हो जाएगा? अगला प्रश्न, किस अनुच्छेद के में, किस अनुच्छेद में अंतर्राष्ट्रीय समझौते लागू करने के लिए शक्ति प्रदान की गई है? तो दो सौ तिरपन आंसर हो जाएगा, दो सौ तिरपन। अब किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग का गठन करता है? तो अनुच्छेद 280 के अंतर्गत राष्ट्रपति जो है वित्त आयोग का गठन करता है। अब यहाँ तक आप नोट कर लीजिए साथियों।
अब क्या होगा साथियों? अब अगला प्रश्न देखिए, संपत्ति का अधिकार, संपत्ति का अधिकार किस अनुच्छेद में है? यानी तीन सौ का के अंतर्गत, तीन सौ का, अनुच्छेद तीन सौ का के अंतर्गत। संविधान, अब अगला प्रश्न, संविधान के किस अनुच्छेद में संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान है? यानी तीन सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह जो है लोक सेवा आयोग, जैसे यूपी पी सी हो गया, या जिस राज्य में एक, जैसे यूपी, हरियाणा, दिल्ली, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, यानी हर राज्य में एक लोक सेवा आयोग जरूर होता है। तो वो लोक सेवा आयोग जो है हमेशा यूपी पीसीएस और अधिकारी रैंक की भर्ती निकालते हैं। तो वही है तीन सौ पंद्रह इसके लिए अनुच्छेद है साथियों। अब अगला है प्रश्न, किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी भाषा को राजकीय भाषा घोषित किया गया है? तो अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस फर्स्ट, ये बहुत महत्वपूर्ण है, तीन सौ तिरालीस यानी तीन सौ तैंतालीस फर्स्ट के अंतर्गत है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान किस अनुच्छेद के तहत अनुसूचित जनजातियों के लिए एक राष्ट्रीय आयोग का गठन का प्रावधान है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस, अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस ए के अंतर्गत है, ए के अंतर्गत। अब देखिए अब आगे साथियों, अब संसद को संविधान संशोधन का अधिकार किस अनुच्छेद में है? यानी तीन सौ अड़सठ, तीन सौ अड़सठ जो अनुच्छेद है वो संविधान संशोधन, कोई भी कार्य होता है तो करने के पहले इस अनुच्छेद को जानना जनप्रतिनिधि को आवश्यक होता है। तो प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संविधान की प्रक्रिया का उल्लेख है? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, संविधान प्रक्रिया अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। अब अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग संविधान में एक बार हुआ है? तो तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रावधान जो है एक बार हुआ है। अब जम्मू कश्मीर को किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष दर्जा प्राप्त है? तो तीन, देखो धारा तीन सौ जो सत्तर हटी थी, तो अनुच्छेद तीन सौ सत्तर इसका भी है, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर, यहाँ तक आप नोट कर लीजिए। अब चलिए आगे देखिए साथियों, अब अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का संबंध किससे है? यह है राष्ट्रपति शासन। ये देख लीजिए राष्ट्रपति शासन। राष्ट्रपति शासन कैसे होता है? जैसे सरकार के पक्ष में विधायक नहीं है और वह अविश्वास प्रस्ताव अगर आ जाए तो क्या होता है, राज्यपाल जो है वहाँ राष्ट्रपति की अनुमति से राष्ट्रपति शासन लग जाता है फिर। तो अगला प्रश्न देखिए, भारतीय संविधान में समता यानी समानता का अधिकार पाँच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, वे कौन से अनुच्छेद हैं? यानी चौदह से अठारह, चौदह से अठारह यही अनुच्छेद हैं। तो अब आगे, संविधान के किस अनुच्छेद में मूल कर्तव्यों का उल्लेख है? यानी मूल कर्तव्य अनुच्छेद इक्यावन का। अब अगला प्रश्न है, भारत के नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार, यह कथन किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद ए में है, अनुच्छेद ए में। चलिए अब आगे साथियों, अब भा अब अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश दिया गया है? अनुच्छेद चालीस जो है यही चुनाव कराता है गाँव में, जितनी बैठकें होती हैं सब कुछ इसी के अंतर्गत इस अनुच्छेद है, एक ग्राम प्रधान के लिए है। और अब क्या है अगला प्रश्न है, वर्तमान में संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो बारह अनुसूची। पहले साथियों कितनी थी जब संविधान बना था? तो आठ आठ अनुसूची थी, लेकिन अब इस समय है बारह अनुसूची हो गई है, क्योंकि चार अनुसूची और जोड़ी गई थी। अब अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की द्वितीय अनुसूची का संबंध किससे है? तो महत्वपूर्ण पद अधिकारियों के वेतन भत्तों से है। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर अगला देख सकते हैं। अब क्या है, कौन सी अनुसूची में बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई? आठवीं अनुसूची, आठवीं अनुसूची में बाईस भाषा को मान्यता दी गई है। उसके बाद प्रश्न अगला है, दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण किस अनुसूची में है? दल बदल कानून यानी अनुसूची नंबर दस, दसवीं अनुसूची में दल बदल है। जो नेता किसी इस पार्टी में है, आगे चल के दूसरी पार्टी में हो गए, फिर तीसरी पार्टी में हो गए, तो वही दल बदल कानून है, यही काम करता है उसमें। अब प्रश्न है अगला, संविधान की छठी अनुसूची किस राज्य में लागू नहीं होता है? छठी अनुसूची यानी मणिपुर में लागू नहीं, मणिपुर में, मणिपुर में क्या है, लागू नहीं होता, मणिपुर, मणिपुर में लागू नहीं होता। अब उसके बाद किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? तमिलनाडु है साथियों, तमिलनाडु। यहाँ आप तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
अब भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची राज्य में नामों की सूची तथा राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा देती है? यानी पहली अनुसूची जो है ये क्या करती है कि राज्य का ब्यौरा दे देती है पहली। भारतीय संविधान में नवी अनुसूची परिवर्तित हुई प्रथम संशोधन द्वारा, प्रथम संशोधन द्वारा नवी सूची प्राप्त परिवर्तित हुई। और किस अनुच्छेद के अंतर्गत उपराष्ट्रपति पद की व्यवस्था है? तो अनुच्छेद तिरसठ तिरसठ के तहत उपराष्ट्रपति की व्यवस्था है। वित्तीय आपात की घोषणा की किस अनुच्छेद के अंतर्गत होती है? यानी 360 360 अगर धन की कमी अगर हुई तो 360 अनुच्छेद है इसके लिए। यहाँ तक आप नोट कर लीजिए साथियों। और उसके बाद राष्ट्रीय राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग का गठन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? तो अनुच्छेद 40 के अंतर्गत राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग का गठन किया जाता है। अब नेक्स्ट, किस अनुसूची में केंद्र व राज्यों के बीच शक्तियों के बंटवारे का वर्णन है? तो सातवीं अनुसूची सातवीं अनुसूची में जो है केंद्र और राज्य शक्ति का बंटवारा है। जैसे अब इसमें है ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया से समवर्ती सूची ली गई थी और कनाडा से ली गई थी, तो इसमें दोनों थे। समवर्ती सूची का मतलब जिसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मिलकर काम करे, वही सब, वही जो है समवर्ती सूची है। समवर्ती सूची किस राज्य से संबंधित है? समवर्ती सूची किस राज्य से संबंधित नहीं है? नहीं है। अच्छा, तो जम्मू कश्मीर से नहीं है, नहीं कह रहा ना, नहीं देखो संबंधित नहीं है। अब संविधान लागू होने के समय समवर्ती सूची में कितने विषय थे? यानी सैंतालीस विषय थे। यहाँ तक आप नोट कर लीजिए साथियों। अब चलिए अब आगे करते हैं। अब क्या है अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न है साथियों, वर्तमान वर्तमान में राज्य सूची में कितने विषय? छाछठ विषय हैं, यानी समवर्ती में सैंतालीस और राज्य सूची में छाछठ विषय। वर्तमान, अगला प्रश्न है, वर्तमान में संघ सूची में कितने विषय हैं? संघ सूची में है सत्तानवे विषय, सत्तानवे, यानी संघ मतलब केंद्र होता है, राज्य मतलब राज्य होता है। केंद्र सरकार में यानी सत्तानवे विषय। अगला प्रश्न, किस अनुछू किस अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा व मिजोरम राज्यों के जनजातियों जनजातियों के क्षेत्र क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान है? तो क्या है छठी अनुसूची, छठी अनुसूची में मेघालय, त्रिपुरा, असम, मिजोरम जन जनजातियाँ हैं, इनका उल्लेख किया गया है। तो साथी हो जाएगा ये छठी अनुसूची, देख सकते हैं आप। आप लोग यहाँ से यहाँ तक स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए पूरा। उम्मीद करता हूँ ये प्रश्न परीक्षा में ज़रूर आएंगे और आप अगर इसको एक बार देख लेंगे तो साथ ही पूरा मालूम हो जाएगा। चलिए मैं फिर से आपको दिखा रहा हूँ एक बार ऐसे पूरा। साथियों, आप लोग इसका गहराई से अध्ययन video आगे बढ़ा कर कर लेंगे और ये अगर आप कर लेते हैं तो यकीन मानिए कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न इस टॉपिक से फंसेंगे। साथियों, आप लोग इतनी देर से जुड़े रहे, इसके लिए बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, थैंक यू.